बॉलीवुड बना रहा है एक बारी फिर से रामायण, लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों? भाई लोग अभी आदि पुरुष के सदमे से बाहर भी नहीं निकले हैं कि एक बार फिर से बॉलीवुड रामायण आपके सामने लेके आ रहा है। और कुछ तस्वीरें सामने आई है जो कि रामायण के सेट से लीक हुई है, जिसके अंदर आप साफ साफ देख सकते हैं कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के किरदार में दिख रहे हैं रणबीर कपूर और माता सीता के किरदार में दिख रही है साई पल्लवी। अब इन तस्वीरों को जरा ध्यान से देखिए। रणबीर कपूर को आप देखिए, ठीक है भाई, बॉडी सही लग रही है, स्लिम टॉल, लेकिन शक्ल तो देखो यार, और शक्ल से ज़्यादा उसका एक्सप्रेशन देखो। ऐसा लग रहा है कि रणबीर कपूर अभी एनिमल के किरदार से बाहर निकल ही नहीं पाया है। वो जो यंग रणविजय सिंह का कैरेक्टर था एनिमल के अंदर, वही सेम टू सेम लग रहा है इस फिल्म के अंदर भी। भाई वो होते नहीं कॉलेज के लौंडे, सेम टू सेम वैसा लग रहा है भाई लौंडा। मतलब what is this man, क्या है भाई ये? ये श्री राम यार, मतलब हम लोगों को ना आदत हो गई है अरुण गोविल जी को श्री राम की भूमिका निभाते हुए, क्योंकि वो जो ऑरा है ना, वो तेज है, वो सौम्यता है, वो झलकती है कैरेक्टर से, चेहरे से, आंखों से, एक्सप्रेशन से। और ये देखो भाई क्या चल रहा है, ये कोई कॉलेज में प्ले चल रहा है, ये मूवी बन रही है। अब मुझे पता है कि कुछ जो फैंस लोग हैं इनके, वो बुरा मान जाएंगे, तो भाई मान जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो मेरा ओपिनियन है वो मैं बताऊंगा, वो मैं सामने रखूंगा। और जिस बंदे ने अभी एनिमल जैसी मूवी करी है, जिसके अंदर क्या क्या सीन थे, बेशर्मी के सारे हदें पार हो गई थी, वो बंदा <laughs> अब सीधे रामायण कर रहा है। मतलब क्या है भाई ये, क्या लॉजिक, क्या सेंस है ये? लोगों ने जो देखा एनिमल के अंदर, उसको देखने के बाद रामायण के अंदर श्री राम की भूमिका में रणबीर कपूर को एक्सेप्ट करना, डाइजेस्ट करना नहीं हो पाएगा भाई, हम जनता से नहीं हो पाएगा। और वो जो स्टेटमेंट था ना, I am a big beef guy, मुझे बीफ बहुत पसंद है, बहुत टेस्टी लगता है, मज़ा आता है, वो अभी तक लोगों को याद है। और बीफ का मतलब क्या होता है, जाके सर्च मार लेना गूगल पे। तो जो बंदा मीट खाता है, जो बंदा क्या क्या सीन्स करके आया एनिमल के अंदर, जो शराब पीता है, वो बंदा भगवान श्री राम की भूमिका निभाएगा बड़े पर्दे पर, और रामायण को पूरी दुनिया देखेगी भाई। क्योंकि बताया जा रहा है कि अभी तक की इंडिया की सबसे महंगी फिल्म होने वाली है ये। और यार मतलब तुम्हें तुम्हें कोई एक्टर मिला नहीं क्या यार? पूरे हिंदुस्तान में 140 करोड़ की आबादी में तुम्हें कोई एक्टर ही नहीं मिला। मुझे पता है, मुझे पता है कि भाई पैसा कमाना है, और पैसा कमाना ही इंटेंशन है। क्यों? क्योंकि जिस तरीके से इस फिल्म की कास्ट करी गई है ना भाई, कास्टिंग करी गई है, उसको देखकर ऐसे ही लग रहा है श्री राम के रोल में ले लिया रणबीर कपूर को, ताकि हिंदी बेल्ट में फिल्म चले, हाइप बने, पैसा कमाए। साई पल्लवी को रोल ले लिया माता सीता के रोल में, ताकि साउथ से इनकम हो, वहां पे फिल्म चले। यश को ले लिया रावण की भूमिका में, ताकि साउथ से इनकम हो, वहां से पैसा कमाए फिल्म ये। लेकिन जो पैतरा है ना भाई, नहीं चलने वाला, क्योंकि इंटेंशन ही गलत है भाई।
पैसा कमाना ही सिर्फ इंटेंशन नहीं हो सकती और होनी नहीं चाहिए भाई। क्यों, आखिर क्यों? एक एग्जाम्पल सेट करो ना, जो रामानंद सागर जी ने किया था। अरुण गोविल जी को श्री राम की भूमिका निभाने से पहले कोई जानता नहीं था, छोटे मोटे रोल किए थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने श्री राम की भूमिका निभाई उसके बाद उनकी जिंदगी बदल गई यार। वो है ताकत श्री राम के रोल निभाने की। सोचिए, सिर्फ रोल निभाया और कहां से कहां पहुंच गए। सुनील लहरी जी लक्ष्मण की भूमिका निभाई और कहां से कहां। दीपिका जी सीता माता की भूमिका निभाई, कहां से कहां। अरविंद त्रिवेदी जी रावण के रोल में, आज भी रावण के रोल को जब याद रखा जाएगा तो अरविंद त्रिवेदी जी को याद रखा जाएगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो रामानंद सागर जी के इंटेंशंस थे वो साफ थे। ऐसा ही सब कुछ नहीं होता, चीज़ ऐसी बनाओ, काम ऐसा करो कि सदियों तक आपको लोग याद रखें। और वही किया रामानंद सागर जी ने कि आज भी इस रामायण को हम देखते हैं, सदियों से देखते आ रहे हैं और आगे चलकर भी देखेंगे। लेकिन ये जो रामायण बनाई जा रही है ये पता नहीं क्या सोचकर बनाई जा रही है। जरूरी नहीं था कि आपको Ranbir Kapoor को कास्ट करना था या किसी पॉपुलर एक्टर को ही कास्ट करना था, आप किसी न्यू एक्टर को ले लेते यार, किसी फ्रेश चेहरे को ले लेते, क्योंकि श्री राम का जो रोल निभाएगा ना वो बंदा ऑटोमेटिक हिट हो जाएगा, ऑटोमेटिक। वो ऑरा है श्री राम का, वो ताकत है। जरूरी नहीं है कि आपको फेमस एक्टर को लेना है तभी फिल्म हिट होगी। और ये जो रामायण फिल्म है ना, इस रामायण को लोग Ranbir Kapoor की वजह से देखने नहीं जाएंगे, ना ही यश की वजह से, ना ही Sai pallavi की वजह से। लोग इस फिल्म को श्री राम की वजह से देखने जाएंगे, क्योंकि लोगों को श्री राम से स्नेह है, श्री राम से प्यार है, हनुमान से प्यार है, और रामायण को वो रामायण की वजह से देखने जाएंगे, ना ही किसी हीरो की वजह से। तो इंटेंशन ही गलत है, सोच ही गलत है। और दूसरी तरफ Sai pallavi को देखो आप, अब मुझे पता है लोग बुरा मानेंगे, लोग एग्री नहीं करेंगे, ना करो भाई, लेकिन मुझे लगता है कि माता सीता के रोल में Sai pallavi बिल्कुल भी सूट नहीं कर रही है। She is looking like an ordinary girl, एक नॉर्मल लग रही है भाई, बिल्कुल नॉर्मल लड़की ऐसी लग रही है यार। माता सीता का वो सौम्यता, वो परसोना, वो ऑरा नहीं लग रहा किसी भी एंगल से, किसी भी एंगल से नहीं लग रहा यार। देखो आप, इतना सब कुछ मेकअप करने के बाद भी वो नहीं लग रहा है, अजीब सा लग रहा है, पता नहीं क्या क्यों दे दिया भाई यार ये, यार मैं क्या बताऊँ यार, मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा। मेरी जो एक्सपेक्टेशंस थी वो कम होती जा रही है इस फिल्म से। जैसे जैसे कुछ नई फोटोज लीक हो रही है, जैसे जैसे कुछ नई अपडेट्स मिल रही है, उम्मीदें कम होती जा रही है। यार आप खुद देखिए ना, दीपिका जी ने क्या रोल निभाया था माता सीता का यार, और ये देखो, ये आप कुछ बोलूँगा तो विवाद हो जाएगा, कुछ बोल नहीं सकते, इनके फैंस बुरा मान जाते हैं।
लेकिन हम तो भाई श्री राम के फ़ैन हैं, तो हमें जो लगेगा हम तो वो बोलेंगे। भाई ना Ranbir Kapoor सूट कर रहे हैं फिलहाल फोटो को देखकर, और ना ही Sai pallavi. अब अब देखते हैं कि भाई आगे आके किस किस की फोटोज लीक होंगी, यश कैसे लगेंगे रावण के किरदार में। मुझे तो लगता है पता नहीं क्या ही बनाने जा रही है, ये लगता है ADIPURUSH 2.0 ना बन जाए। अब आदि पुरुष के साथ क्या हुआ था, आदि पुरुष को बनाया गया था सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने के पर्पज से, क्योंकि प्रभास को श्री राम के रोल में लिया ही क्यों? प्रभास किसी भी एंगल से श्री राम के रोल में फिट ही नहीं बैठ रहे थे, लेकिन क्योंकि प्रभास का फैन बेस तगड़ा है, प्रभास की फिल्म पहले दिन ही 100 करोड़ के पार चली जाती है। और इस फिल्म के साथ भी ऐसी हुआ था, आदि पुरुष भी पहले दिन 100 करोड़ के पार गई थी, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, लोगों ने फिल्म देखी नहीं, लोगों को फिल्म पसंद ही नहीं आई, और यहाँ तक कि लोगों ने इस फिल्म का बहिष्कार किया और ये फिल्म बुरी तरीके से फ्लॉप हो गई बॉक्स ऑफिस पर। आप एक एग्जाम्पल देखिए हनुमान फिल्म का। हनुमान फिल्म के अंदर कौन हीरो है? तेजा सज्जा, जिसे कोई जानता भी नहीं था, लेकिन हनुमान फिल्म के बाद वो बंदा रातों रात सुपरस्टार बन गया। यही पावर है, यही ब्लेसिंग्स होती है भगवान की कि हनुमान फिल्म ने, जिसका बजट 40 करोड़ था, उसने 200 करोड़ रुपए कमाए all over India box office पर। और इस साल की सबसे हिट फिल्म है वो, क्योंकि लोगों ने उस फिल्म को देखा था हनुमान जी की वजह से। हनुमान जी के भक्त है, हनुमान जी से लोग प्रेम करते हैं, इसलिए लोग थिएटर में गए देखने के लिए, और उसी के चक्कर में तेजा सज्जा को भी लाइमलाइट मिला और फिल्म लोगों को पसंद आई और फिल्म इतनी बड़ी सुपर हिट हुई। तो भाई रामायण फिल्म का ना नाम ही काफ़ी है, राम का नाम ही काफ़ी है फिल्म को हिट करवाने के लिए। लेकिन आपने जो सोच रखी है कि भाई राम कि भाई यहाँ से ले लेंगे हम हिंदी बेल्ट के हीरो को, वहाँ से तमिल के हीरो को ले लेंगे, यहाँ से कन्नड़ा के हीरो को, एक्टर को ले लेंगे, भाई ये चलने वाला नहीं है फॉर्मूला। फिल्म अच्छी होनी चाहिए, अच्छे इरादों से बननी चाहिए, नेक सोच होनी चाहिए, तभी फिल्म चलेगी। और ये कोई नॉर्मल फिल्म नहीं है, ये रामायण है और ये कोई नॉर्मल रोल नहीं है। अब कुछ लोग आएंगे बोलेंगे अरे ब्रो यार come on man, he is an actor, वो तो एक्टर है, एक्टिंग करेगा, क्या फ़र्क पड़ता है वो बीफ खाए, कुछ और खाए, कुछ और करे, क्या फ़र्क पड़ता है, ये एक रोल है, एक्टिंग करनी है भाई, ये कोई रोल नहीं है। सॉरी टू से, ये कोई रोल नहीं है, ये उससे कुछ बहुत बढ़कर है। श्री राम की भूमिका निभा रहे हो आप, वैसा बन तो नहीं सकते, लेकिन उनके पद चिन्हों पर तो चल सकते हो, लेकिन चल नहीं सकते तुम, चल नहीं पाओगे, क्योंकि आपने तो इस फिल्म को सिर्फ एक फिल्म समझ के साइन किया है ना, आपने इस रोल को सिर्फ एक रोल समझ के साइन किया है, हार्ट नहीं जुड़ा इस फिल्म से। हार्ट कनेक्शन वो जुड़ना बहुत ज़रूरी है, वो मुझे दिख नहीं रहा है। बाकी कुछ लोग हैं जो मेरी बात से अग्री नहीं करेंगे, नो प्रॉब्लम, आपकी राय जो भी है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। कोई शिकायत या सुझाव देना हो तो आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।